आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ bihari style anda curry की रेसिपी। आज की इस anda curry को हम बनाएँगे साबुत मसाले को पीस के, और साबुत मसाले से जब पीस के इस कड़ी को बनाएँगे ना, स्वाद बहुत लाजवाब आएगा।
तो समय को बिना बर्बाद किए चलते हैं आज की सिंपल सी रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
anda curry बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में लगभग तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। अगर आप नॉन स्टिक बर्तन में बना रहे हैं ना तो तेल को आपको बहुत ज़्यादा गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। हल्के गर्म में भी डालेंगे ना तो अंडे नहीं चिपकेंगे। लेकिन यहाँ पे हम नॉन स्टिक बर्तन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसलिए तेल को हमें क्या करना है, अच्छे से गर्म करना है और कढ़ाई में चारों तरफ फैला लेना है। इससे क्या होगा कि जब हम अंडे को फ्राई करेंगे तो वो बर्तन में बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। तो तेल यहाँ पे गर्म हो गया है, गैस का आंच धीमा कर दें और यहाँ पे आप एक एक करके अंडे डाल दें। अंडे को डालने से पहले क्या करिएगा ना, उसमें कट ज़रूर लगा लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जो मसालों का फ्लेवर है ना, वो अंडे के अंदर तक आएगा और ग्रेवी भी अंडे के अंदर अच्छे से चली जाएगी। अच्छा, एक बात और, जब आप तेल में अंडा डालें तो सावधानी ज़रूर बरतें, क्योंकि जैसे ही हम तेल में अंडा डालते हैं ना, क्या होता है ना, अंडे उछलने लगते हैं। मतलब कि अंडे नहीं उछलते, तेल के छींटे उछलने लगते हैं। तो हाथ ना जले इसलिए सावधानी ज़रूर बरतें डालते समय। तीस चालीस सेकंड के बाद जब आप इसे पलटेंगे ना तो ये आसानी से पलट जाएँगे। और ये देखिए बिल्कुल भी अंडे चिपके नहीं हैं और अंडे के ऊपर एक अच्छा सा सुनहरा लेयर भी आ गया है। तो ये फ्राई हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि फटाफट से इसे कढ़ाई में से निकाल लेंगे। गैस का आंच धीमा ही रखें और तेल गरम है तो अब हम क्या करेंगे कि तड़का डाल देंगे। तो आधा छोटा चम्मच यहाँ पे आप साबुत जीरा डाल दें और इसी के साथ आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने डाल दें और एक तेज़पत्ता को बीच से तोड़ के डाल दें। जैसे ही तड़का अच्छे से चटक जाए ना, आप दो मीडियम आकार के कटे हुए प्याज डाल दें। गैस का आंच मीडियम कर दें और प्याज को हल्का सा सुनहरा होने तक भून लें। जब तक इधर हमारी प्याज भुन रही है ना, तब तक हम इसके लिए फटाफट से मसाला तैयार कर लेंगे। मसाले में आपको चाहिए होगा यहाँ पे दो बड़े चम्मच साबुत धनिया। अगर आप साबुत मसाले को पीस के इस anda curry को बनाएंगे ना तो स्वाद बहुत लाजवाब आएगा। आधा इंच यहाँ पे अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है, जिसे मैंने छोटे पीसेस में काट के डाला है ताकि ये आसानी से पिस जाए। 10 से 12 यहाँ पे आपको चाहिए होगा छिली हुई लहसुन की कलियाँ, दो छोटी इलायची, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च और यहाँ पे मैंने लिया है छः सूखी लाल मिर्ची। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार भी डाल सकते हैं, क्योंकि आज की इस anda curry को मैंने थोड़ा सा स्पाइसी बनाया है।
तो बस आवश्यकता अनुसार पानी डाल के मसाले को एकदम बारीक पीस के तैयार कर लें। तो यहाँ पे मसाला हमारा पीस के तैयार हो गया है। तो मसाले को एक तरफ रख देते हैं और चलते हैं प्याज को चेक करने के लिए। तो ये देखिए प्याज यहाँ पे हमारी हल्की सी सुनहरी हो गई है। तो इससे ज़्यादा आपको प्याज को नहीं पकाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा सुनहरा कर देंगे ना तो प्याज में कड़वाहट का टेस्ट आ जाता है। तो अब यहाँ पे आप क्या करें, गैस का आंच धीमा कर दें और जो हमने मसाला पीसा था ना वो डाल दें। और जार में थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ मसाला है उसे भी निकाल के डाल दें। अब आप यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। तो मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। इसी के साथ आप थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दें। तो एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर डाला है और एक छोटा चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। वैसे तो बिहार में लोग नहीं डालते हैं, लेकिन इसे डालने से ना कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी में और ये ज़्यादा तीखा भी नहीं होता है। अब आपको यहाँ पे डालना है एक छोटा चम्मच चिकन मसाला पाउडर। चाहे तो यहाँ पे आप गरम मसाला पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे डालना है टमाटर। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम आकार का टमाटर लिया था और टमाटर को मैंने पीस के डाला है। इससे क्या होता है, ग्रेवी हमारी बहुत अच्छी गाढ़ी बन के तैयार होती है। लेकिन चाहे तो आप यहाँ पे टमाटर को बारीक काट के भी डाल सकते हैं। तो सभी मसालों को यहाँ पे आप अच्छे से मिक्स कर लें। और हाँ, चाहे ना तो आप इन सभी मसालों को सिलवट्टे पे भी पीस के इस anda curry को बना सकते हैं। जैसे कि गांव देहात में लोग सिलवट्टे पे पीस के मसाला बनाते हैं ना, वैसे ही। तो अब आप क्या करें, यहाँ पे इसे ढक दें और ढक के इसे 10 से 12 मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। गैस का आंच मीडियम से कम रखें। तो चलते हैं मसाले को चेक करने के लिए। और ये देखिए कितना अच्छा हमारा anda curry का जो ग्रेवी है वो दिख रहा है। मसाले यहाँ पे हमारे अच्छे से भुन गए हैं। और एक बात का ध्यान रखिएगा, जब भी आप कोई सब्जी बनाएं, कढ़ी बनाएं, मसाले को अच्छे से भुनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा ना तो सब्जी का जो स्वाद है ना वो सही नहीं आता है। अच्छा, एक और बात कि मसाले को आपको बीच-बीच में खोल के चलाते भी रहना है, नहीं तो मसाला क्या होगा ना कि कढ़ाई के तले से चिपकने लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमने प्याज डाला था वो भी अच्छे से गल गया है, मसाला यहाँ पे अच्छे से भुन गया है। मसाले का कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। तो अब आपको यहाँ पे डालना है पानी। तो मैं यहाँ पे एक कप पानी डाल रही हूँ। पानी यहाँ पे आप अपनी ग्रेवी के अनुसार भी डाल सकते हैं, जितना आप पतला या फिर गाढ़ा ग्रेवी खाना पसंद करते हैं। तो बस अब हम यहाँ पे फ्राई किए हुए अंडे डाल देंगे। anda curry के लिए मैंने छः अंडे का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो अंडे का अनुपात बढ़ा सकते हैं। अब आप इसे ढक दें और ढक के इसे पाँच मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें, ताकि सभी मसालों का जो फ्लेवर है वो अंडे में अंदर तक अच्छे से आ जाए। और ये लीजिए हमारी bihari style anda curry बनकर तैयार है।
और इसकी ग्रेवी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी गाढ़ी बनके तैयार हुई है। जैसे ही ये ठंडा होगा ये ग्रेवी जो है ना वो पहले से काफ़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो बस अब हम क्या करेंगे कि इसे सर्व करने से पहले थोड़ी सी ताज़ा बारीक हरी धनिया के पत्ते डाल के इसे मिक्स कर देंगे, गैस बंद कर देंगे और चलते हैं फटाफट से इस anda curry को सर्व करने के लिए। मुझे ये anda curry पर्सनली चावल के साथ बहुत पसंद है, लेकिन चाहें तो आप इसे रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। आपके यहाँ इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हर किसी का खाना बनाने का अपना तरीका होता है। और रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिएगा ताकि और भी लोग इस स्वाद का आनंद उठा सकें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। तो, तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।